As you all know guys, कि जो भावय गांदी है, जो टप्पू का रोल प्ले करते थे सबसे पहले, तो guys यहाँ पर अभी पुछपा इंपोसिबल में वो विलेन का रोल प्ले कर रहे हैं, ऐसे में दोस्तों, यहाँ पर सवाल यह उता है, क्या वो तारग में नजर आएंगे या नहीं आएंगे या आ सकते हैं, तो वो definitely आ सकते हैं, क्योंकि पहले ऐसा होता था कि भावय गांदी खुद ही नहीं आना चाते थे शो में, लेकिन दोस्तों, अभी recently एक interview में भावय गंदी ने बताया था, कि वो कुछ भी रोल करना चाते हैं, वो सारे रोल करना चाते हैं, experiment करना चाते हैं, और अभी उनकी age है कि वो different- special role कर सकते हैं, तो अगर उन्हें तारिक मैता में आने का मुका मिलेगा, कोई दूसरा रोल करने का मुका मिलेगा, या कोई मुवी प्रोमोट करने का मुका मिलेगा, या कोई टीवी शो प्रोमोट करने का मुका मिलेगा, तो वो definitely Tarik Mehta में फिर से जाना चाहेंगे जी हां दोस्तों तो यहां पर बहुँ ज़ाँ चांसे हैं कि वो Tarik Mehta में भी नजर आ सकते हैं कोई दूसरे रोल में वैसे दोस्तों यहां पर मैं सूच रहा था कि Tarik Mehta Shoki जो नई स्टोरी श्टार्ट हुई है क्या देखने को मिलता कि मतलब पुराना टपू और नय टपू के बीच में लड़ाई देखने को मिलती तो वह चीज़ दोस्तों काफ़ी सदा इंटरस्टिंग हो जाती वैसे जीता तो नया टपू ही लेकिन दोस्तों पुराना टपू भी अपनी छाप छोड़ कर जाता तो य चीज देखनी इंटरस्टिंग हो सकती दी लेकिन दे अजिकते हैं दोस्तों के त सग्ताते हो कमेंट सेक्षेन में जरूर बता न और हा दोस्तों बहुत ही जल्स ने वाली और या 10 टेलिग्रम पर बहुत मreseट ही के टीवी की वो भी 1000 रुपीज के एंडर तो गाइज काफी ज़्यादा मस्त डिल्स आने वाली है तो वट्साइप और टेलिग्राम चैनल जोइन कर लेना वहाँ पर आपको बहुत ही जल्दी डिल्स मिल जाएंगी ताकि दोस्तों इतने में आउट ओफ स्टोक न हो जाएंग जिरूर चैक कर लेना